आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड, प्रश्न है पर परागण किसे कहते हैं, इसके महत्व का उल्लेख कीजिए। तो पहले हम जानते हैं पर परागण क्या है। तो दोस्तों पर का मतलब होता है दूसरा या पराया, ठीक है। तो जब किसी एक पौधे के पुष्प के परागकण किसी अन्य पौधे के पुष्प के वर्तिकाग्र पर गिरते हैं तो इस तरीके का हमारा परागण परागण कहलाता है परपरागण। इसके लिए पुष्प द्विलिंगी भी हो सकते हैं और पुष्प एकलिंगी भी हो सकता है, ठीक है। पुष्प एकलिंगी व दो द्विलिंगी दोनों प्रकार के हो सकते हैं। अब हमें यहाँ पे बताना है इसका महत्व, ठीक है, महत्व। तो दोस्तों यहाँ पे इस परागण के लिए किसी न किसी माध्यम की आवश्यकता होती है, जैसे कि वायु के द्वारा हो सकता है, ये कीट के द्वारा हो सकता है, जल द्वारा हो सकता है। कुल मिला के किसी माध्यम की आवश्यकता होती है जो कि उस परागकण को ले जाए वर्तिकाग्र तक दूसरे पौधे के। अब यहाँ पे अलग-अलग पौधों के मध्य परागण होता है तो नए गुण भी क्या होते हैं, विकसित होते हैं। नए गुण क्या होते हैं, नए गुण विकसित होते हैं पौधों में, ठीक है। दूसरा लाभ ये होता है कि इसके द्वारा हम नई जाति भी प्राप्त कर सकते हैं पौधे की। तीसरा ये इसके द्वारा निर्मित पुष्प जो है उनका आकार बड़ा होता है, पुष्प बड़े होते हैं और इनके द्वारा उत्पन्न बीज संख्या में ज्यादा होते हैं। बीज कैसे रहते हैं, संख्या उनकी ज्यादा रहती है। और इसके द्वारा उत्पन्न पौधों की जब पुनः प्रजनन कराया जाता है तो उनकी जनन क्षमता भी काफी उच्च होती है। आशा करते हैं आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।